आज ये lockdown है, lockdown में दो तरह के लोग हैं, दस परसेंट जो घर में खूब इंजॉय कर रहे हैं, नब्बे परसेंट जो बिल्कुल परेशान है, मेरी नौकरी का क्या होगा, बिजनेस का क्या होगा, हे भगवान अब जीऊंगा कैसे। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, ये दस परसेंट लोग क्या धरती फाड़ के पैदा हुए थे? नो। ये नब्बे परसेंट जो लोग परेशान है, ये क्यों परेशान है? क्योंकि उन्होंने पिछले जीवन में जिंदगी भर वो किया जो एक लकीर के फकीर थे, इन्होंने कुछ नया कोशिश नहीं करी। लेकिन हम जैसे लोगों ने पांच साल इन्हीं दिनों के लिए, हम बार बार कहा कहते थे भगवान ना करे हमें कुछ हो जाए तो हमारे परिवार का क्या होगा। आज भगवान ने हमारी परीक्षा ली है कि तुम, हमें कुछ हुआ नहीं, लेकिन उन्होंने ऐसा कर दिया कि सारी दुनिया समाप्त हो गई, बेटा अब क्या होगा। आज ये दस परसेंट लोगों के बैंक बैलेंस है, सालों साल lockdown रहे तो भी घर में बैठ के ये कमा सकते हैं, खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन नब्बे परसेंट लोग इन दो महीनों में उनका बैंक बैलेंस खाली हो गया। आगे उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि मेरा घर का खर्च कैसे चलेगा। क्यों? क्योंकि पिछले सालों में जब lockdown नहीं था तो आप नौकरी करते थे, बिजनेस करते थे, कोई खाली तो नहीं बैठा था, करते सब थे। लेकिन आपने कुछ अलग नहीं सोचा, कुछ बड़ा करने की नहीं सोची, हैंड टू हाउथ था, कमाया खाया खत्म। जब आप नहीं सोचोगे आगे के लिए तो कैसे लाइफ चलेगी। और आज भी यही हालात है। ये lockdown दो तरह से लोग यूज कर रहे हैं, एक जो चिंता से घिरे हुए हैं, एक जो चिंतन से घिरे हुए हैं। एक जो चिंता से घिरे हुए हैं, एक जो चिंतन से घिरे हुए हैं। जो लोग चिंतन कर रहे हैं lockdown के बाद वो तूफान मचाने वाले हैं, मार्केट में आग लगाने वाले हैं। उन्होंने अपने आप को एक नया बच्चा बना के सिखा लिया साहब। जिसको सीएनटी नहीं देने आती थी उसे सीएनटी देने आ गई, जिसको प्लान करना नहीं आता था उसे प्लान करना आ गया, उसे बिजनेस की वैल्यू समझ में आ गई। इसी lockdown में हर इंसान, उम्र पचास साल, मेरे पास ऐसे दस लीडर हैं जिन्होंने जीवन में Vestige का वी तक नहीं बोला, सर आज नहीं कल करेंगे, परसों करेंगे। इस lockdown में दो महीने में उन्हें क्राउन जैसा लीडर बना दिया। आज वो जूम पे सब सीख गए, उन्हें एक चीज पता लग गई, ये Santosh Yadav का बिजनेस नहीं है, ये गौतम बाली का बिजनेस नहीं है, ये बिजनेस मेरा है, इससे मेरे बच्चों की लाइफ चलती है और ये करना मुझे पड़ेगा। ये वक्त ने सिखाया साहब। अब एक चीज बताइए, आप चिंता करिए, खूब चिंता करिए, पूरा घर घर बैठ जाइए, बीच में हवन लगा लीजिए और बैठ के करिए चिंता, हे भगवान अब क्या होगा, अब कोरोना क्या करेगा, ये क्या करेगा, इससे कुछ लाइफ में होगा? नो। लेकिन अगर पूरा परिवार बैठ करके इस तरह की मीटिंग रोज जूम पर देखो एक दो, और चिंतन करो कि यार क्या मैं नहीं कर सकता जब सब कर सकते, मेरे में ऐसी क्या कमी है, मैं करूंगा आज के बाद अपने लिए और कुछ भी सीख सकता हूं मैं, ये थॉट आपको देना है।
और आपने अपने आप को ये थॉट दे दिया तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। और ये थॉट काम कैसे करेंगे, किन चीजों पे करेंगे, मैं एक एक करके आपके बीच बात करना चाहूंगा, एक एक चीज पे आगे लेके जाऊंगा। थॉट काम कब करेंगे? जब अपनी, अपने पोस्चर्स को आप बदलेंगे। पोस्चर्स क्या होते हैं? अपनी मनोदशा को आप बदलेंगे। आप देखिए, अगर एक पियोन की नौकरी लेने आप जाते हो तो पियोन के भी रूल रेगुलेशन होता है, उसका इंटरव्यू होता है, उसको बताया जाता है तुझे कैसे पियोन का काम करना है, कैसे बिहेव करना है, ऑफिस के लोगों से कैसे सारा चीजों का ध्यान रखना है। अगर आपकी एयर होस्टेस की जॉब लगी तो आपको उसके बारे में भी बताया जाता है कैसे लोगों को एंटरटेन करना है, कैसे बर्तन उठाने, कैसे बर्तन देने। अगर ये सब किया जाता है एक छोटी नौकरी के लिए तो Vestige तो आपको कई लाख रुपए महीना देगा। तो आपको पुरानी सोच ही लेके अगर आप इस बिजनेस में आए हो तो आप कामयाब नहीं होंगे। आपको इस बिजनेस के हिसाब से अपने आप को ढालना पड़ेगा, अपने आप को बदलना पड़ेगा और इस बिजनेस की एक एक एथिक को सीखना पड़ेगा। और वो चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं जो मैंने अपने अंदर इंप्लीमेंट किया और मेरी life within a five year change हो गई। अब आपकी बारी है, आज से काउंट करना शुरू कर दो, आपकी दो साल से पहले बदल जाएगी, क्योंकि हमारे जमाने के चैलेंजेस अलग थे, आपके जमाने में तो घर बैठ के सेमिनार हो रहा है यार, हमें तो बहुत दूर जाना पड़ता था सेमिनार अटेंड करने। आप तो कमरे में बैठे हो, छत पे बैठे हो, पेड़ पे लटक के सुन रहे हैं, बहुत सारे लोग मैं देख रहा हूं। तो सेमिनार तो पेड़ों पे भी चल रहा है, तो बिजनेस तो बहुत तेजी से चल रहा है।